दोस्तों, आज हम vikas life care और vikas ecotech को साथ में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे vikas life care से बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। vikas lifecare ने एक और नए बिजनेस में एंट्री कर ली है। बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ है और आने वाले समय में vikas life care limited में एक बड़ी तेजी आ सकती है, या यूं कहे तो ये एक बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक साबित हो सकता है। vikas ecotech की बात करें तो vikas ecotech limited लगातार अपने डेट को कम कर रही है। कंपनी जल्द ही पूरी तरह से डेट फ्री होने वाली है। लगातार अच्छे बिजनेस में एंट्रियां हो रही है और एक तरह से मोनोपोली बिजनेस कर रही है कंपनी। तो ये दो जो छोटे पेनी स्टॉक है, क्या आने वाले समय में हमें मल्टीबैगर रिटर्न दे सकते हैं? क्या ये हमारे सपने साकार कर सकते हैं? क्यों ये आखिर दोनों स्टॉक दूसरों से हटके लग रहे और क्यों बहुत सारे रिसर्च एनालिस्ट है जो कह रहे हैं कि ये छुपे हुए रुस्तम है और एक दिन ये बहुत बड़ा आपको ज़बरदस्त रिटर्न दे सकते हैं। तो बहुत सारी बातें जिनको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आज बीएसई सेंसेक्स में हमें 57,991 के स्तर पर क्लोजिंग देखने को मिली। 200 पॉइंट की गिरावट थी, यानी 0.34% गिरा हमारा बीएसई सेंसेक्स। लेकिन अगर हम फ्राइडे के इंटरनेशनल मार्केट की क्लोजिंग की बात करें तो वहां पे तो बहुत बड़ी गिरावट थी, लगभग 3 से 4% की गिरावट देखने को मिली। और ये अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि आज हमारे बाजार में भी हमें 1500 से 2000 पॉइंट की बड़ी गिरावट देखने को मिल सकता है, ऐसी सबकी भविष्यवाणी भी थी। लेकिन हुआ उसके उलट, कोई बड़ी गिरावट नहीं हुई। 200 पॉइंट की गिरावट नॉर्मल गिरावट गिरा जाएगी क्योंकि 0.34% गिरा बीएसई सेंसेक्स। इसका मतलब यह है कि हमारे बाजार पे अभी भी भरोसा है बड़े फंड हाउस का, साथ में एफआईआई का, और इसीलिए निचले लेवल से काफ़ी अच्छी खरीदारी हो रही है। तो रिकवरी भी देखने को मिली। वैसे तो शुरुआत तो 800-900 पॉइंट की गिरावट के साथ में हुई थी, लेकिन 200 पॉइंट की गिरावट इस बात को सबूत है कि यहाँ पे बाजार में अच्छी खासी खरीदारी हो रही है। लेकिन उसके बावजूद भी बाजार के लिए जो सबसे बड़ी चिंताजनक बात है वो है हमारा इंडियन रुपीज़, जो बहुत ज़बरदस्त तरीके से गिर चुका है 82.32 की, और हमने 9 अक्टूबर को देखा है ये लगभग 83 के आसपास पहुंचने की संभावना बन चुकी थी। वैसे वहां से थोड़ा सा रिकवर हुआ है, लेकिन फिर भी ये तो बहुत ज़्यादा बाजार के लिए चिंताजनक बात है। इसके बीच में अगर हम देखें तो vikas life care में आज हमें 1% की तेज़ी देखने को मिली। बड़ी तेज़ी नहीं है क्योंकि बाजार में हमने दबाव देखा है। 5 रुपीज़ पे स्टॉक आ चुका है और पिछले 5 दिन में देखें तो स्टॉक में लगभग हमें 5% की तेज़ी देखने को मिली है। इसके बीच में अगर इसके वॉल्यूम को देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका 1 करोड़ का वॉल्यूम था, 1 वीक पहले भी 1 करोड़ का ही वॉल्यूम हुआ था, लेकिन फ्राइडे को 2 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, आज भी 2 करोड़ का वॉल्यूम हुआ। इसका मतलब ये कि वॉल्यूम में बढ़ोतरी हो चुकी है, लोगों का रुझान स्टॉक की तरफ बढ़ने लगा है। इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 3.10, 52 वीक का लो है, 7.95, 52 वीक का ही फिलहाल स्टॉक 5 रुपीज़ के आसपास है। ऊपर के लेवल से अभी काफ़ी करेक्ट है, इस लेवल पे एंट्री की जा सकती है। तो यहाँ पे बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, लेटेस्ट है, आज की ही अपडेट है। आप देख सकते हो एक्सचेंज को जानकारी दी गई है। vikas lifecare limited ने 30% की स्टेक ले ली है। ये देख सकते हो आप, ये रिटेल चेन स्टोर्स है, अर्धसैनिक कैंटीन, और ये कैश में कारो जो है इन्होंने एक डील की है करीब 150 मिलियन रुपीज़ में। तो आप देख सकते हो कि एक बड़ी डील की गई है और कंपनी ने एक नए बिजनेस में एंट्री कर ली है।
तो यहाँ पे देख सकते हो कंपनी एफएमसीजी सेक्टर में तेजी से आगे बढ़ रही है। ऑलरेडी पहले से एफएमसीजी सेक्टर में कंपनी काम तो कर रही है और एग्री प्रोडक्ट भी कंपनी बना रही है। उसके आपने देखा होगा कि कंपनी का कैशो नट्स का बिजनेस भी है, दूसरे और बिजनेस है, लेकिन अब यहाँ पे रिटेल चैन बिजनेस में भी कंपनी आगे बढ़ रही है। तो जो एक तरह से देखें तो ये एक्वायर किया गया कारोबार, ये आने वाले समय में vikas life care limited के बिजनेस को और तेज़ी से आगे बढ़ाएगा। vikas life का मेन बिजनेस देखें तो वो केमिकल का बिजनेस है। इसके अलावा कंपनी रिसाइकलिंग प्लास्टिक का निर्माण भी करती है, यानी वेस्ट मटेरियल से प्लास्टिक बनाती है और काफ़ी जो ऐसे प्रोडक्ट है। इसके अलावा कंपनी का रियल इस्टेट का डिवीज़न भी है और ट्रेडिंग डिवीज़न भी है। और सबसे बड़ी बात है, कंपनी ने, हमने पिछले वीडियो में डिस्कस भी किया, कंपनी ने आलमंड्स और दूसरे और भी जैसे ड्राई फ्रूट्स है उसके बिजनेस में तेज़ी से आगे बढ़ना शुरू कर दिया। पहले ये कंपनी सिर्फ रॉ फिनिश कैशू का नट्स का ही बिजनेस करती थी, लेकिन अब दूसरे और ड्राई फ्रूट्स में भी कंपनी की एंट्री हो चुकी है। इसके अलावा कंपनी आप देखें तो पैकेज ब्रांडेड एफएमसीजी प्रोडक्ट भी बेचना शुरू कर चुकी है, अब रिटेल सेक्टर में भी आने चुकी है। इसके अलावा कंपनी का लाइफ केयर प्रोडक्ट भी ये कंपनी बनाती है और कंज्यूमर गुड्स का भी कारोबार है कंपनी का। फार्मास्यूटिकल सेक्टर के लिए बहुत सारे कंपनी प्रोडक्ट बना के दे दिया है। तो एक तरह से देखें तो ये पोर्टफोलियो काफ़ी मजबूत है और सही में अगर आप निवेश करते हो vikas life care limited में तो आपका छोटा सा निवेश आपको मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है। वैसे अगर कंपनी के रिवेन्यू को देखें तो हमने बहुत बड़ा उछाल देखा है पिछले एक साल में। जून 2021 में इनका रिवेन्यू 24.10 करोड़ रुपीज़ का था, जो बढ़ते हुए आप देख सकते हो जून 2022 में 92.20 करोड़ रुपये तक आ गया है। तो बहुत बड़ा उछाल आया इनके रिवेन्यू में। अगर इनके प्रॉफिट को देखें तो जून 2021 में पॉइंट थ्री थ्री करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट था, जून 2022 में बढ़ के वो two point five nine crore तक पहुंच गया। तो कंपनी का रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों में ही शानदार उछाल है। इसके अलावा कंपनी के नेटवर्थ को देखें तो सितंबर 2021 में 126 करोड़ रुपये का था, जो मार्च 2022 में बढ़ के 199 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। तो आप देख सकते हो कंपनी का प्रदर्शन काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे आपको आने वाले समय अच्छा रिटर्न भी देखने को मिल सकता है। यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि कम्युनिटी सेंटिमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ है। 88% बाय की कॉल है, 6% सेल की कॉल है, 6% होल्ड की कॉल है। इसका मतलब 100 में से 84% लोग इसको लेना पसंद करें। तो बिल्कुल दाव लगाए, मुझे लगता है आने वाले पाँच साल में ये 500 को भी टच कर सकता है। इसकी ऐसी कैपेसिटी है, जिस तरह से बिजनेस इनका बढ़ रहा है, ये वाकई में एक छुपा रुस्तम है, आपको दाव जरूर लगाना चाहिए। vikas ecotech limited की बात करें तो स्टॉक की क्लोजिंग 3.30 पर रही, जहां पे हमने कोई भी अपडाउन आज नहीं देखी, यानी जो फ्राइडे की क्लोजिंग थी उसी पर क्लोजिंग है। लेकिन पिछले पाँच दिन के हिसाब से देखें तो इसमें भी हमने करीब फाइव परसेंट की तेजी देखी है। इसके वॉल्यूम को देखें तो पिछले एक महीने पहले 65 लाख का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 60 लाख का वॉल्यूम हुआ था और फ्राइडे को 86 लाख का वॉल्यूम था, आज भी 86 लाख का ही वॉल्यूम हुआ, लगभग एक जैसे वॉल्यूम में ही कामकाज हो रहा है। और इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 1.95 इसका 52 वीक का लो है, 6.90, 52 वीक का ही फिलहाल स्टॉक 3.35 पर है, ऊपर के लेवल से लगभग आधी कीमत में आपको स्टॉक मिल रहा है। कंपनी का मुख्य बिजनेस स्पेशलिटी केमिकल बनाने वाली कंपनी है और केमिकल सेगमेंट में बहुत सारे इनके प्रोडक्ट है जो अलग अलग सेक्टर में काम आते हैं। जैसे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ऑटोमोटिव पार्ट्स के लिए, फुटवेयर इंडस्ट्रीज़ के लिए, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के लिए, फार्मास्यूटिकल सेक्टर में और पैकेजिंग इंडस्ट्रीज में इनके केमिकल का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। और एक तरह से देखें तो ये बिजनेस इनका काफ़ी अच्छा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि कंपनी दूसरी तरह से अगर रियल एस्टेट का बिजनेस भी करती है और, और इसका आप देखें तो कंपनी का जो एक प्रोडक्ट बनाती है ऑर्गोनेशन स्टेबलाइजर्स, इसका जो ये प्रोडक्ट है ये पूरे हिंदुस्तान में इसका मोनोपोली बिजनेस है और कोई कंपनी बनाती नहीं है और इसीलिए बड़ी बड़ी कंपनियों की इसके साथ में डील हो रही है और काफ़ी अच्छा इनका बिजनेस है। केमिकल कंपाउंड्स कंपनी बनाती है और जिस तरह से कंपनी का प्रोडक्ट है ये काफ़ी पोर्टफोलियो इनका मजबूत है। इसके अलावा कंपनी का बड़ी बड़ी ब्रांड्स के साथ में कोलेब्रेशन किया हुआ है और इसीलिए ये मुझे लगता है कि vikas ecotech कुछ कमाल करेगा ज़रूर। यहाँ पे आप देख सकते हो vikas ecotech limited ने अनाउंस किया है कि वो फाइनेंशियल 2023 के एंड तक अपना जो पूरा डेट है उसको जीरो करने वाली है। लगातार वो अपने डेट को चुका भी रहे और उनका जो ये एक तरह से देखे तो ये जो प्लान बनाया हुआ है जीरो डेट का, ये प्लान ही एक तरह से इसमें विश्वास जगाता है कि ये कंपनी कुछ बड़ा कमाल करेगी। तो लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके अगर आप vikas ecotech में निवेश करते हैं तो आपको मालामाल होने से कोई रोक नहीं पाएगा। ये दोनों ही ऐसे स्टॉक है जो वाकई में कुछ कमाल करते हुए दिखाई दे सकते हैं और इसीलिए बड़े बड़े रिसर्च एनालिस्ट इसमें बाय की कॉल दे रहे हैं। उनका कहना है कि ये दोनों स्टॉक आपको खरीद के रखने चाहिए। थोड़ा सा नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके चले, शॉर्ट टर्म में निवेश के बारे में ना सोचे। शॉर्ट टर्म में तो आपको अपडाउन देखने को जरूर मिलेगी और यहाँ पे अगर आपका नजरिया कम से कम पाँच साल का है तो ये स्टॉक आपको मालामाल कर सकते हैं। अब एक बार इसका कम्युनिटी सेंटिमेंट देखें तो वो भी स्टॉक के साथ बना हुआ है। आप देख सकते हो 92% बाइक की कॉल है, 8% सेल की कॉल है। इसका मतलब यह है कि 100 में से 92% लोग इसको लेना पसंद करें। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का रुझान स्टॉक की तरफ बना हुआ है। ऐसे में आपको जरूर दाव लगाना चाहिए। और लेकिन एक बात का ध्यान रखें, ये दोनों पेनी स्टॉक है, इनके फंडामेंटल वीक है और स्टॉक रिस्की भी ज़्यादा है। तो निवेश बहुत ही लिमिटेड करें, उतना ही करें कि डूब जाए तो आपको गम ना हो। एक तरह से आप ये सोच के ले ले कि आप एक लॉटरी का टिकट खरीद रहे हो, टिकट लग जाएगा तो आपको जैकपॉट लगेगा, आपके सारे सपने साकार हो जाएंगे, वरना लॉटरी के टिकट के पैसे चले जाएंगे। उसकी आपको चिंता नहीं होनी चाहिए, उतना ही सोच के निवेश करें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.